नमस्कार दोस्तों, Intraday Tech Mumbai में आपका कोटि कोटि आभार, बहुत बहुत स्वागत है। ये पांच स्टॉक आपके पास, ये अगर ट्रेडर हैं तो सब काम छोड़कर देखिए और कल के लिए अपने रडार पे रखिए। Info Edge, S I S, Quess corporation, Delta corporation और सी डी एस एल, सभी के सभी स्टॉक्स बढ़िया है, डेप्ट फ्री है, नॉर्मल डेप्ट फ्री है, जिसमें से तीन zero point six four, zero point five three, zero point six one percent है, कोई माने ज़्यादा नहीं है। बाकी zero zero Info Edge, C D S L zero डेप्ट फ्री, डेप्ट फ्री कर सकते हैं। लेकिन इसमें से पांचों स्टॉक रखने ज़रूर है आपको, लेकिन इसमें से Delta corporations, Quess corporations, Info Edge और सी डी एस एल सभी के सभी स्टॉक आप लोग जानते होंगे और इसके कई वीडियो हमारे हैं दोस्तों। लेकिन अगर आपके पास प्रॉफिट में है, अगर ये पांचों स्टॉक्स अगर लेकर आप डिलीवरी में रखे हैं लंबे समय के लिए, तो आप प्रॉफिट में है तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए और ट्रेडिंग में आइए, और फिर जितना दिन आपने रखा होगा उसका दस परसेंट डेज अगर रखते हैं नहीं, सीख लेते हैं, तो पूरी आपको पता चलेगा कि क्या इन्वेस्टिंग में फ़ायदा है और क्या ट्रेडिंग में फ़ायदा है। तो यही हम आपको बताएंगे और ये भी बता देते हैं आपको, इसमें से एक स्टॉक को लेकर बता देते हैं कि आपको इन स्टॉक्स में क्यों डिलीवरी में नहीं लेना है। अगर डिलीवरी में लेते हैं दोस्तों तो आपकी एक तो बहुत बड़ी पूंजी लगेगी। अगर डिलीवरी में लेते हैं, इसलिए डिलीवरी में क्यों लेते हैं कि बढ़ेगा तो बेचेंगे, एक ही मकसद है। डिलीवरी में इसलिए लेते हैं कि बढ़ेगा तो बेचेंगे। अरे बढ़ेगा तो बेचेंगे, जितना कमाएंगे उससे पच्चीस परसेंट में स्टॉक मिलता है। जब आपको यही है कि बढ़ेगा, चाहे सी डी एस एल हो, डेल्टा कॉर्पोरेशन सी डी एस एल हो, डेल्टा कॉर्पोरेशन हो, क्वेस कॉर्पोरेशन हो, या एस आई एस हो, या इन्फोएज है, जब लगता है कि बढ़ेगा बढ़ेगा तो आप फ्यूचर में बाई कीजिए ना दोस्तों, उस दिन ऑप्शन के पुट में कॉल में खरीदिए ना, जब इतना है तो। यही तो खेल करना है। इसलिए delivery, don't buy in delivery in five stocks. चलिए मैं आपको बता दूं क्यों, और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगा तो क्या कमा लेंगे आपको, एक दिन में क्या, दो दिन में क्या कमा लेंगे, एक सप्ताह में क्या कमा लेंगे। एक सप्ताह में जो कमाएंगे चार पाँच दस बीस रुपया, ज़्यादा से ज़्यादा दस परसेंट एक सप्ताह में कितना कमाएंगे, दस परसेंट। आप एक मिनट में दस परसेंट कमा सकते हैं। लेकिन इसलिए मैं बोलता हूँ, आइए मैं बता दूँ डिलीवरी में क्यों मना कर रहा हूँ आपको। अब आइए इसमें से लेते हैं C D S L. C D S L का लेवल है दोस्तों, अगर ये कौन कौन सा लेवल है, एक लेवल है दो सौ नौ का। अगर ये दो सौ नौ में नौ पे जो जिन्होंने लिया है तो हंड्रेड परसेंट आज का आज का प्राइस है एक हज़ार से ज़्यादा है इसका, ठीक है। आप बेच कर निकल जाइए, प्रॉफिट बुक कीजिए, इसलिए कि दो सौ नौ आएगा तो ऑटोमेटिक आपको प्रॉफिट देगा और सबसे ज़्यादा फ्यूचर में बाई करके लगातार तीन महीना कमा सकते हैं। मैं का बात कर रहा हूँ दोस्तों सी डी एस एल की।
इसी तरह ये सभी स्टॉक्स हैं, Info Edge, S I S, Quess corporation, Delta corporation. अब आइए, एक लेवल है सी डी एस एल का चार सौ नब्बे रुपया। अगर चार सौ नब्बे रुपया पे आया हो, अगर स्टॉक आएगा बहुत ज़बरदस्त कमाई होगी। तीसरा है लेवल नौ सौ नब्बे रुपये की। नौ सौ नब्बे रुपये अगर एक हज़ार है, अगर नौ सौ नब्बे रुपये आता है दोस्तों तो बेधड़क फ्यूचर में बाई, सिर्फ बाई और करिए खूब कमाई। उसके बाद चौथा लेवल है ग्यारह सौ दस। अगर ये एक हज़ार दस रुपया के आसपास है तो ये ग्यारह सौ दस रुपया अगर आता है, बेधड़क उस दिन फ्यूचर में बाई कीजिए और देखिए क्या कमाई होती है। दूसरा छठा लेवल है एक दो तीन चार पाँच, पाँचवा लेवल, सॉरी पाँचवा लेवल है बारह सौ का। अगर ये बारह सौ सी डी एस एल आता है लेवल में दोस्तों, बेधड़क फ्यूचर में ट्रेडिंग कीजिए, बिना सीखे बिना पढ़े बिना किसी का बताए। ये लेवल हमने बता दिया। दो सौ नौ का लेवल कमाई कराने वाला है, चार सौ नब्बे का है, नौ सौ नब्बे का है, ग्यारह सौ दस का है और बारह सौ का है। सी डी एस एल के लिए आपका सोने पे सुहागा ये लेवल है। अब आइए इसकी पूरी कुंडली में बता दूं। इसकी मार्केट कैप है दस हज़ार दस हज़ार पाँच सौ करोड़। मार्केट कैप है दस हज़ार पाँच सौ करोड़। प्राइस अर्निंग है छत्तीस पॉइंट अठारह और डिविडेंड इसका है डिविडेंड यील्ड one point four nine percent. अब आइए एक हज़ार ग्यारह रुपया का बेस बना हुआ है दोस्तों। आप डिलीवरी में लेकर क्या कमाएंगे और ट्रेडिंग करके फ्यूचर में बाई करके क्या कमाएंगे वो भी आप दिखा दें आपको। बेस ग्यारह एक हज़ार ग्यारह का बेस है दोस्तों, ठीक है। ये ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा तो पहला अगर बेस को तोड़ कर जाता है तो ये एक हज़ार उन्नीस रुपया का आएगा। दूसरा अगर इसको भी एक्टिव करता है तो एक हज़ार तैंतीस का आएगा। तीसरा एक हज़ार इकतालीस का आएगा और चौथा एक हज़ार पचास। अब देखिए ट्रेडिंग में क्या फ़ायदा है। अगर ये लगता है आपको, आपको भी लगना चाहिए, आप अपने ऊपर विश्वास रखना पड़ेगा। एक हज़ार पचास अगर लगता है कि ये बहुत ज़बरदस्त तेज़ी से भागने वाला है स्टॉक तो एक हज़ार दस का प्राइस है, ठीक है। अगर कितना का डिफरेंस हो गया, चालीस रुपया, ठीक है। चालीस रुपया कमाने के लिए आपको अगर एक हज़ार स्टॉक लेते हैं डिलीवरी में तो कितनी, कितना पैसा लगेगा आपको? इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख। एक हज़ार स्टॉक लेने के लिए दस लाख रुपया लगाना पड़ेगा, ठीक है। अगर वही आप फ्यूचर में बाई करते हैं तो आप जान लीजिए कि कितना कम में चालीस रुपया का कमाई, सिर्फ जो आप चालीस रुपया हो सकता है एक महीना दो महीना में कमाएंगे, चालीस रुपया ही एक महीना दो महीना में कमाएंगे। अगर ये फ्यूचर में लेते हैं बाई करके तो कितना प्राइस रहता है आप जान लीजिए कि एक शेयर पे चालीस रुपया का बेनिफिट होता है। इसका डिवाइड कर लीजिए दस से, मान लीजिए कि चार रुपया भी एक स्टॉक पे कम से कम मिलता है और एक हज़ार स्टॉक लेते हैं तो चार हज़ार रुपया हुआ। कितने मिनट में? सिर्फ पंद्रह से बीस सेकेंड में दोस्तों ये कमा सकते हैं CDSL से। तो ये लेवल देखिए, और अगर दोनों फ़ायदा है, डिलीवरी में लेंगे तो बढ़ेगा तभी बेचेंगे, लेकिन अगर यहाँ घट गया, एक हज़ार दस का प्राइस है ये, अगर ये नीचे की तरफ आया नौ सौ संतानवे रुपया, अगर लगता है कि नीचे जाएगा तो कितना, तीन और दस, तेरह रुपया का आपको तो सेल कर दीजिए, फ्यूचर में सेल तेरह रुपया का बेनिफिट। और लगता नीचे जाएगा तो नौ सौ अट्ठासी रुपया जाएगा, तो आपको कितना हो गया, लगभग इकतीस रुपया, इकतीस रुपया। लगता और नीचे जाएगा नौ सौ चौहत्तर रुपया जाएगा तो आपको छब्बीस दस छत्तीस सैंतीस रुपया। तो आप बता दीजिए कि ट्रेडिंग करने में है आपको फ़ायदा कि आपको इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टर कमाता है आज ज़्यादा कि ट्रेडर। ट्रेडर ही कमाई करेगा, इन्वेस्टर तो ट्रेडर के लिए उसका एक जरिया है। अगर इन्वेस्टर नहीं रहेंगे तो ट्रेडर भीख मांगेगा दोस्तों। इसलिए आप भी ट्रेडर बनिए और राजा बनिए। ये बहुत खेल हो गया, ये ले लो वो ले लो, ये ले लो वो ले लो कहने वाले और डाटा चार्ट दिखाने वालों से सावधान रहना दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।